नवरात्र के पावन औसर पर दुर्ग वाड बारा पारशत की पहल से वाड में रखे जाने वाली दुर्गा प्रतिमाओं को एक साथ एक ही दिन लाने प्रयास किया गया साथ ये बड़े ही सादगी के साथ विसरचन भी किया जाने की बात कही नवरात्र के पावन औसर पर शहर भर में गाजे बाजे के साथ दुर्गा प्रतिमाओं को लाने के साथ जगा जगा रखने का रिवात चला आता रहा है इससे देखते हुए वाड बारा के पाशद अजित वैद ने एक नई पहल करते हुए वाड में लाए जाने वारी सभी प्रतिमाओं को एक साथ एक ही दिन लाने का निर्णा लिया जिसके बाद सभी वाड बासी और महिलाएं सच धजकर पारमपर के वेशभूशा नजर आई इस दोरान सभी महिलाएं लाल रंग के वेशभूशा में एक साथ माता राने के खुश्या मनाते गाजे बाजे की धुन पर थिरक्ती नजर आई इसकी साथ लिये गए निरिने में विसर्जन के दिन सभी प्रतिमाओं को एक साथ साथी के साथ विसर्जन किये जाने की बात कही गई इस सम्मन में उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी दुर्गवाशियों को, सहरवाशियों को, वाडवाशियों को, माता रानी के इस हरसो उलास तिवार की 13,000 कामना है इस वर्ज हम लोग वाड नमबर 12 मोहन अगर पस्चिन के सारे मंडलियों ने यह तैय किया है कि हम हर वर्ज अब माता रानी के आगमन पे और गड़पती पपजी के आगमन पे हरसो उलास और जोस रहेगा वैसे ही विसरजन के समय हम सांथ मावल पे लेके जाएंगे इस से आज जो आचार सीता लगा है इसका पालन भी होगा और वाट नमर 12 की सारी प्रतिमाएं एक साथ हर वर्ज सारी प्रतिमाएं एक साथ जाएगी ऐसा हमने इस वर्ज अपने वाट नमर 12 की सारी मंडलियों से बात करके यह तैय किया है कि अब हम लोग पूरे वाट को वाट की सीतने भी यूवा हैं और यूतिया हैं को माले के एक सीरे से एक सारी मोतियों को जोड़ने का पहल किया है जै माता दी जै माता दी पीछ अपन जो माता ला रहे हैं अपन बहुत ही अच्छा पहल किया अंकल हमारे पारसर जी और ऐसा हमेशा ही होते सब्सक्राइबες purity अन्हें सप्टमे जाकी के सांथ ले के आ रहे हैं अपने पहले बार हमको ऐसा देखने को मिला है जो हमारे अजीत危द अंकल के वज़े से हम लोग इतना सारे बहुंत उससा से सको हम लोग इंजॉय कर रहे हैं बहुत और मातावी सर्जन के समय माता की बिदाई हम सेवा से या फीर एफिर ऐसे धोल वोल से ही करेंगे माता की बिदाई हम हम अपने माता जी को अभी लाने जा रहे हैं हमने बहुत से धुमाई दीजे वगेरे लगे हुए हैं और फिर आप हम देखिए फिर जा माता दी जो कि इस पर हम सभी लोगों ने मिलकर सोचा है कि हर वर्ष की तरह अलग-अलग लाते थे इस वर्ष नहीं पहल करकर सभी लोग मिलकर एक साथ ला रहे हैं ताकि माता को लाने के समय सभी उत्साव पुरुवक रहे हैं और ले जाते समय माता क्या है थोड़ा दूप हो जाती है तो उसके कारण हम सब भी सोप में रहते हैं इसलिए हम लोगों ने लाने के समय ही नियूस की लिए दूर्य से नसीम फारुक कि रिपोर्ट